अप्रमाद सूत्र तेराई शीतंति सुवंतानं अथ्था पुरिसान लोगसारत्था तम्मा जागरमाणा विजुनधना पूराणयं कम्मं जागरिया धम्मेनं अहम्मिनंच सुत्या सेया वच्चा हिवभगिनिये अकहिं सुजिनो जैंतिये सुत्ते सुयावि पडि बुद्ध जीवी नवी ससे पंडिये आसुपन्ने गोरा मुहुत्ता अवलं चरीरं भारंड पक्षी वचरे पमत्तो पमायं कम्ममा हम्सु अप्पमायं तहा वरं तभावा देशो वावी बालं पंडियमे ववा। नकम्मुना कम्म खवेंति वाला अकम्मुना कम्म खवेंति धीरा मेधाविनो लोवमया वतीता संतो सिनो नपकरेंति पावं सववो पमत्त सभयं सववो अप्पमत्त सनत्थिभयं नासल नालसे नसमं दुखं नविज्या सहर निद्दया नवेरग्यं ममत्तेनं नारं भेन दयालुया जागरह नरा निच्चं जागरमानस वड़ते बुद्धी जो सुवतिन सोधन्नो जो जगति सोसया धन्नो आदाने निच्चेवे ओसिरने ठान गमनसे नेशू सववत्थ अपमत्त दयावरो होदू हू अयूंसवो शुत्रा थर्टीन अप्रमाद सुत्रा परसेप्ट अविजिलंस English Rendering Gatha 160 This is with me and this is not. This is done by me and this is not. Even while a man is fondling thus, He is removed away by death. How can one be careless in this state? Gatha 161 He who sleeps, his many excellent things of this world are lost unknowingly. Therefore, remain awake all the while and destroy the karmas accumulated in the past. Gatha 162 It is better that the religious minded should awake and the wicked should sleep. This is what Jinnah said to Jayanti, the sister of king Vatsa Desha. Gatha 163 A wise person of sharp intelligence should be awake even among those who sleep. He should not be complacent because time is relentless and the body is weak. So, he should ever be vigilant like the famous bird. Gatha 163 Bharanda Gatha 164 Careless is the cause of karma that is the inflects. Vigilance stops it. He who is invigilant is ignorant and he who is vigilant is wise. The ignorant cannot destroy their karmas by their actions while the wise can do it by their inaction. That is by controlling their activities because they are free from greed and lustful passions. And do not commit any sins as they remain contented. Gatha 166 Gatha 166 There is fear from every direction for an invigilant person while there is no fear for a person who is vigilant. Gatha 167 An ideal person can never be happy and sleepy person can never acquire knowledge. A person with attachments cannot acquire renunciation and he who is violent cannot acquire compassion. Gatha 168 Gatha 168 O human beings, always be vigilant. He who is alert gains more and more knowledge. He who is invigilant is not blessed. Ever blessed is he who is vigilant. Gatha 169 Gatha 169 Gatha 169 A compassionate person who is always cautious while lifting and putting a thing, while urinating and exerting and while sitting, moving and sleeping is really a follower of non-violence. Gatha 169 Hindi rendering Hindi rendering Sutra 13 Sutra 13 Ap Pramad Sutra Gatha 169 Gatha 160 speaking D Gatha 169 जो पुरुष सोते हैं उनके जगत में सारभुत अर्थ नस्ट हो जाते हैं अतहा सतत जापते रहकर पुर्वाजित कर्मों को नस्ट करो गाथा 162 धार्मिकों का जागना श्रेशकर है और अधार्मिकों का सोना श्रेशकर है ऐसा भगवान माहविर ने वत्सदेश के राजा शतानिक की बहन जयांती से कहा था 163 आशुप्रत्यपंडित सोय हुए वेक्टियों के बीच भी जागृत रहे प्रमात में विश्वास न करे मुर्त बड़े घोर और निर्दई होते है शरिर दुर्बल है इसलिए वह भारंड पक्षी की भांती अप्रमत्त होकर विचरन करे गाथा 164 प्रमात को कर्म याने के आश्रव और अब प्रमात को अकर्म याने के संवर कहा है प्रमात के होने से मनुश्य वाल याने के अध्यानी होता है प्रमात के न होने से मनुश्य पंडित याने के ज्ञानी होता है सुत्रा 165 अत्यामी सादक कर्म प्रवृत्ती के द्वारा कर्म का क्षय होना मानते है किन्तु वे कर्म के द्वारा कर्म का क्षय नहीं कर सकते धीर पुरुष अकर्म याने के संवर या निवृत्ती के द्वारा कर्म का क्षय करते है में धावी पुरुष, लोभ और मदसे अतीत तथा संतोशी होकर पाप नहीं करते गाता 166 प्रमत्य को सम और से भय होता है अब प्रमत्य को कोई भय नहीं होता आलसी सुखी नहीं हो सकता निद्रालू विद्याभासी नहीं हो सकता ममत्म रखने वाला वैराज्यवान नहीं हो सकता और हिमसक दयालू नहीं हो सकता गाता 168 मनुष्यो सतत जागरुत रहो जो जापता है उसकी बुद्धी बढ़ती है जो शोता है वह धन्य नहीं है धन्य वह है जो सदा जापता है गाता 169 वस्तूं को उठाने धर्दे में मलमुत्र का त्याप करने में बैटने तता चलने फिरने में और शेयन करने में जो दयालू पुरुश सदा अप्रमादी रहता है वह निश्चय ही अहिंसक है सांस्कृत रेंडरिंग सूत्रा 13 अप्रमाद सूत्रा गाथा 1.6.0 इदमेस्ति इदचनास्ति इदचमे कृत्यमिदं अकृत्यम् तमेवमेव लालप्यमान हरा हरन्तितिकत प्रमाद गाथा 1.6.1 स्रीदंति स्वपताम अरथा पुरुशानाम लोकसारार्था तस्मा जागरमान विदू नयत् पुरानकं करमं गाथा 1.6.2 जागरिका धार्मिनाम अधार्मिनाम् चसुक्तप्ताश्रेयसि वत्साधीप भगिन्यान कतितवांजनह जयंत्याः गाथा 1.6.3 सुप्तेशुचापी प्रतिभुद्ध जीवी न विष्वसेत पंडित आशुप्रत्ना गोरा मुहृताँ अबलं शरीरं वारंड पक्षिव चरेत् अमः अप्रमत्ताः गाथा 1.6.4. प्रमादं कर्म आहूर प्रमादं तथापरं तथ्भावादेशतो वापी बालं वालं पंडितमे वावाद गाथा 1.6.5. नकर्मना कर्णक्षपयंति बालं अकर्मना कर्मक्षपयंति धीरह मेधा विनो लुगमदात् व्यतितह सदोशिनोनो प्रकुर्वंति पापं गाथा 1.6.6. अनिद्रया नवेराग्यं अमत्वेनं नारम्वेनं जयालुता गाथा 1.6.8. जाग्रदनरा नित्य जाग्रमानस्य वृद्धर्ते बुद्धि यस्वपितिनसो धन्यां या जाग्रतिसी सदाधन्यां गाथा 1.6.9. अदाने निक्षे पे व्युत्सर्जन्ने स्थान गमनशनेशु सर्वत्रा अप्रमत्व धयापरो बवती खल्व हिंसकाः स्थान